तन्हाई की झील में एक कश्ती हमने बनाई थी। तो हंस गांड मरा ले भाई मैं सुना नहीं रहा तेरे को। तू हंस रहा है मैं क्यों सुनाऊं तेरे को? <laughs> तो भाई तू जब तूने शायरी सुनाई।
मेरे को मेरे को दूसरे दूसरी राइमिंग के लिए ना जितने गंदे वर्ड आ रहे ना वही सब दिमाग में आ रहे का अब ये आएगा।
नहीं नहीं भाई ये एक्चुअल
ठीक है ठीक है ठीक है। कहाँ क्या उतारी तूने?
उतारी नहीं कुछ मैंने। तन्हाई की झील में एक कश्ती बनाई थी। उसके बीच में हम और तुम थे चारों ओर तन्हाई थी। तुम तू हंस मत तुम मुस्कुराई थी मेरी बाहों में समाई थी। तू हंस तू हंसेगा तो कैसे होगा यार मतलब ये
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है चल कंटिन्यू इंटेंस इंटेंस मैं हेल्प करता हूँ ठीक है।
तुम मुस्कुराई थी मेरी बाहों में समाई थी।
समाई
तुम्हारे इंतजार में एक कश्ती और भी आई थी। ये हमें है खबर कि वो तुम्हें काफी लुभाई थी पर वो आंधी अपने स, वो पर ये ना पता था कि वो अपने साथ एक आंधी भी साथ लाई थी। क्या समझा अभी तक इसका मतलब?
ये पोएम है या पहाड़ है?
पोएम है ये पूरी पोएम लिखी थी मैंने।
अ- हाँ।
इट वाज बेसिकली कि मेरे को एक लड़की से प्यार था और हम दोनों अकेले थे लेकिन फिर लाइफ में उसके कोई और आ गया जिसकी वजह से हमारी जो नहीं आया वो डूब गई।
हम्म।
तो उसके बारे में ये शायद उसके प्यार की आंधी ही इतनी तेज थी डूब गई हमारी कश्ती जो कभी ना डगमगाई थी। फिसल जरूर गए थे हम तन्हाई की उस झील में शायद तुम इनकार करो छींटे तुम पर भी आई थी। शायद वो आंसू थे शायद वो तुम मुस्कुराए थी देख ना पाए थे नजरें जो तुमने झुकाई थी। एक दिन जरूर आएगा जब तुम्हारी कश्ती भी डगमगाएगी शायद तुम इनकार करो याद तुम्हें भी मेरी आएगी। हमने भाई ये वाला सुन ये वाला मैं बहुत प्राउड हूं। हमने तन्हाई की झील को आंसुओं से दरिया कर दिया। क्या कर दिया?
आंसुओं से दरिया कर दिया ब्रो।
हमने तन्हाई की झील को आंसुओं से थोड़ा सा मत हंसी रोक। आंसुओं से दरिया कर दिया तेरे इंतजार को जीने का जरिया कर दिया। तन्हाई की उस झील को आंसुओं से क्या कर दिया?
दरिया कर दिया ब्रो दरिया दरिया कर दिया।
दरिया कर दिया दरिया। तेरे इंतजार को जीने का जरिया कर दिया।
वो बहुत बढ़िया।
कश्ती की खोज में तुम्हारी यादें जरूर सताएंगी कहते हैं डूबी कश्तियां ना वापस आई थी ना आएंगी। तुम्हारी याद में अक्सर दोस्तों को पिलाकर रो जाएंगे।
ओह।
तुम्हारे यादों को सोच के दोस्तों को पिलाकर क्या करेंगे? रो जाएंगे।
रो जाएंगे।
यादें फिर भी आएंगी तो हिलाकर सो जाएंगे भाई।